वाहिगर जी का खाल साव वाहिगर जी की पते मैं तोड़ी होस दिलम कोट मैं TV84 दे सारे दर्शकना हाद दिक स्वागत कर दिया प्रोग्रम सच विछ ते खाने नालब पर पूर ड़क्टर अमर जी सिंगी साथे स्टूडिय विच आयो होए ने आओ नान मिलकिया प्रोग्रम शुरू कर देया है ड़क्टर साथ वलकम तो अवर शुरू कर देया है हैं ड़क्टर साथे पहली एमेल पंजाबतू सरदार पवन दीव सेंग जीदी है ए लिख देहां ड़क्टर साब आज असी अचानक टीवी देख रहे सी ते गैट पंजाबी ते सिक डे प्रेट 2013 चाल रही सी मैंनों बड़ा उत्षा होया पर उस विच खालिस्तान बारे कुछ नहीं दिखाया ए देखे बहुत दुख होया ड़क्टर साथ साथे पेरंट्स जाँ ओना दे नाल दी जनरेशन नूँ खालिस्तान बारे कोई ज़्यादा दिलचस्पी नहीं पर असी ताँ खालिस्तान दी हमामच उठना चांदे हां असी जो भी होवे खालिस्तान ली हादा नारा मात दे रवांगे ड़क्टर साथ तुसी वाहिगर जी अगी अर्दास करया करो के साड़ा कार जल्दी बान जावे जदो तुसी आपने शो वेच आपना विचाद दस दे हो ता संथ पिंडरा वालें दी गल जरूर कर दे करो तांके सानु कदी ए ना पुल सके के सेर्दित्यां बाज नहीं रहना तरम सेर्दित्यां बाज नहीं रहना वाहिगर तो अनु ते तोड़े शो दी एंकर नु चड़ दी कला बक्षे तांके तुसी पंत दी सिवा कर दे रो अते साड़े वरग्यानु ए जादर करवान दे रो के असी आपना हक लेना है अखीर वेच ए बेंती है के सच्चो साच दा हर एक देन दा प्रोग्राम यूट्यूब दे अपलोड कार दिया करो क्योंके साड़ा ए ही एक जरिया है वाहिगर जी का खाल साथ वाहिगर जी की बत है अग्साथ सब तो पहला दवीर पवंदीप संजीदा बहुत बहुत अनवाद उन्हाने पंजाब तो लिख्या है और उन्हान दे जजजबात एक सच्चे सिख दे अंदर की होना चाही दै उस दे फर्ज की ने उस दी सोच की होनी चाही दी है इस नो रिफलेक्ट कर देने सब तो पहला दोना ने वसाखी दी सिख डे परेड़ दा जिकर कीता है जड़ी न्यू यॉक दे वीच अखीर ले हफ़ते चुन दी है अपरेल दे और इस वार दी परेड़ भी बहुत कामयाब परेड़ सी हजारां दी गिंड़ती जिक अदाजे मताबक सतर तो असी हजार सिखा ने इस ते विच पर्टिस्पेट कीता है और इस दी आइद की मीडिया कवरेज भी बहुत हुई और जिनने भी पंजाबी दे इते चैनल ने पैक दे विच जिनना दे विच गेट पंजाबी पी टी सी जास पंजाबी ये सारे शामल ने और टीवी 84 नो भी इमान हासल है कि उन्हाने भी इस परेड नो लाइव कवर कीता है जिए लोग परेड दे विच मौजूद सन जह जिए पत्तरकारा ने इमानदारी नाल परेड नो कवर कीता है वो इस गाल दी गवाई दंदे ने के परेड शुरू तो अखीर तक खालस्तानी रांगवी चरंगी हुई सी परेड पुलर दी रहाई सबंदी जन्नी यंग्स्टर्स दे विच उत्शावाडी गाल सी पहला कदे के तेनी देखी गई परेड दे और्गिनाइजस ने भी ए परेड जड़ी है प्रोफेसर पुलर दी रहाई और हुमर राइस वाइलेशन्स दे खलाफ जड़ी है ओसनु जड़ा उनने रख्या हुए ऐसी ओसनु उनने पेट कीती सी है सारी परेड और हमेशा दी तरह गुरू गरंत साहिब जी दे फलोट तो बिना जड़े होर फलोट सी उनना चो बहुग इनती फलोट जड़े ने उपंजाब दे विच सिक संगरश बीते समय दे सिक शहीदा अजोक के दौर दे सिक शहीदा इना दी रिफ्लेक्शन सी जेना दे पिच्छे सिक यूट अफ अमेरिका और बाकी जड़े पंथ परस्तरे ने बड़ी वड़ी गिनतीच मार्च कर रहे सी पर मैं क्योंके उनना ने नहां लेया एक चैनल दा है मैं क्योंके असीवी फैलो उस एक टीवी लाइन दे नार जुड़े हुएं ये सचो सच शो दे रहे ही सो मैं किसे नों नेम तर नहीं करांगा पर हाल लगपग सारे आँ दा ये सी कि जदों खालस्तान दी गल कर दा फलोट जहां खालस्तान दे नारे मार दे उत्षाई नौजवान जिना चो बहुत सारे इत्थों दे जम पल ने उ अगंधी लंग दे सी तो उना दे कैमरे बनो जान दे सी उना दा जहुत सी कि मेले वणा जड़ा महौल है उनुग खाओ को जलेबियां खारे आए कोई छोले पतूरे खारे है को कुर्चे पतूरे खारे जहां मार्च कर दे हैं गुरू गंट साथ दे फ्रोड दे पिछे जहां जड़े दूसरे सोशल थीम्स वाड़े और इस नो इवन कुछ जड़े पत्रकारता नार्ड सच्यारे ने पामे उखालस्तान दे हमायती नहीं उन्हां चो एक रू मैं केंदे सुने हैं उन्हांने किया है कि इता जर्नलिस्टिक एथिक्स दे इखलाफ है कि जदो तुस्तों अपना की ऑपीनियन एक वक्री का ले जदों तुस्य एक इवेंट नो कवर करन गये हूं ओवेंट फॉर दा कंट्री है अगेंस दा कंट्री है एक जर्नलिस्ट एक मीडिया मैं उदा फर्ज हुन दै कि उन को सतनीजिगत थैंद उन दे दिखनाड़ है एप जोगने जनाध लोगने जनाधे पैसे नाख उना दा तक हुरें 悪र की भॉलॉका चल दे पर जे तुसी इवेंट कवर कर रहे हूं तो फिर जो है उसनों दखाओ और यह पहली वार नहीं हुआ है पिछले साल भी जड़ा है इस किसम दाइगाल देखन चाहे सी और परेड लाइव दखाई जा रहे सी हुंता बहुत सारे आने एडिट करके दखाई है लाइव दखाई परेड़ा साब देख कीरतन देवी राइट लाइव नहीं उना ने उना दे कैमरे लग गया है इस सड़नली जो ही ओफ लोड सामने हो दी लंगडा सी सड़कतों उना दे कैमरे बंद हो गए और जदों तागर उदे पिछे हजारा लोग सी नारे मार दे और जदों लंग गय फिर उना ने दखाया सो एए उन जे इस लेवल दी थरी टायर बही माननी है अपने जड़ प्रोफेशनल एथिक्स देनार अपने दर्शका देनार जिना दी सब्सक्रिप्शन देनार तो अड़ा तो रीफल कल चल दे जे इवर अपनी कौम देनार जे फिर हुन उना नो ने की गुरूने सानो समरता दती है असी अदा कर रहे हैं एहुन कौम ने देखने सिर्फ अरदास तो अड़ा रिजॉल्व हुन दे जोदों भी असी किसे आशे देली तुर दे हैं अरदास अकाल पुर्ख दे अगे असी अपनी ताकत अपने रिजॉल्व अपने प्रण अ अपने निशाने नूँ द्रिड करण देले करते हैं जेडी रिजल्ट हुन दे है उतौडी कारवाई नाड हुन दे के तुसी किने कदम अगे जांदे हो और एक गाल बड़ी सपष्टा दे नाड है कि जदो वसी कार बनोना हुन दे उना सी इक सिर्फ इस गाल ले रबग ग पॉक्षा कर दियुक्त? बना देने के जी चलो पोग पेहन लग गया उन्हें इस तो बद परशाद बंडेगा पढ़े आगा राज करेगा काल सा फिर तब पढ़ी जाओ लेकन मैं समझेदा हैं भी इस वेड़े जड़ी कौम दे विच एक मुर्देहान स्थिती आई हुई है बिल्कुल एक डेड है यह स्टाइटस को जड़ा बढ़े है इन्हों तोड़न दी लोड है और जड़ी काल उन्हान ने संथ पिंड़ें वाड़ें दी कीती मैं समीदा है भी यह वीर लगाता अर प्रोग्राम देख देने शायद अग्गे भी इन्हान नो लिखिया ऐसी तो फिर इन्हान उन्ह पर जड़िया होईगा जांनाचाइद है है कि असीं हमेशा इना नो वीवी सदी दे महान सिक्दी विचारता अराया जड़ी के उन्हान ने कौम जघा के ओमी अजादी लगे कामी दे जेमें दृती जुनादा छिक्र भी कर दें ऑननो एड़ और इक कालप रहती में और अपने अड्रेस ते विच ये संगतों जड़ा है ओ बुलवान दे साने शब्द आप अगे बोल दे सी कि सिर्दतेयां बाज नी रहना तरम सिर्दतेयां बाज नी रहना सो जार है भी ओ आप ता अपने आपने अपनों शहीदी ले तियार कर रहे सी पर उनाड मैसेज भी दे रहे सी कि जो तुसी अजादी दा रस्ता चुड़ने है जो तुसी सिखी दे रस्ते ते आयों ते फिर कुर्बानी दे ले तियार रहना चाहिए ते ओ ता अपनी निबा पर एक काल जडी मैं जरूर एक करनी चोंदे ते हैं जह एक बॉर इसपेक्ट के बहुत वार असी मैसेज नो पूल जनदे हैं जा मैसेज पाशे रहा हो जनदे जै मैसेजर देना जोड जनदे संथ पिंडरावाड़े हैं दी एक शक्सियत उन्हादा अपने जीवन देविच कीता कारनामा अपने शहादत नाल कारनामा उन्हादा मैसेज है कौम देली हुन होया कि के जड़ी उन्हादी नमाइंदगी कर दी जदे चों जदे ओ जथेदार सन तक साल ओ वी बाई साल बहुत सारे जड़े ने इस गालदे नाड़ी जुड़े रहे क्योंकि उतली लीडरिशिप ने किया है कि जी संथ चड़ दी कलाच ने कि ओ पुल गए कि संथ ता अपना कम कर गए उन्हा दाता ये सिन्यास पश्ट सी कि जस दिन हिंदोस्तान दी फाउज दे पैर हरमंदर साब दी हदूद चपे खालस्तान दी नहीं रखी जावेगी तो उन्हादी शहादत ही उन्हादे रिजॉल्व दा सबूत है कि जो उन् बंदें नड जुड़ते है, एक परसन नड जुड़ते हैं, समाप के मैसिज पासे चला जानाद है बजाए के ओ संस्था जाए लगए हूंते उन्हां जुड़ते है, कौस दे उत्ते फोकस कर दे, खालस्तान दे उत्ते जुड़ा है, जिसदे Looks दे लगए उन्हानने देखो वरता रहा है तो कई वार अपने आपनों मैसूस होंदा है कि बस साड़ी लड़ाई ये सी जिना दी फोटो जिना दा ना असी देखना चौन दे हैं यादगार दे होते उना ने ता सानु सनिया दता सी के खालसा जी शहीदा दे खून दा हक लेने जिना तो हक लेने जे एक परसन नाड़ ही इस गाल नो जोड़ देना है फिर ता एही गाल नामतारी लेर दा हो ऐसी बाबा राम सिंग नामतारी बहुत वड़े लीडर सी उना नो सदार कपूर सिंग जड़े साड़े फिलासफर हुए ने वीमी सदी दे उना ने एक किताब सब्त श्रिंग ल फरंगी दा है इस आवाज नो बुलंद कीता है और जवें कुक्या ने कुर्बानिया कीती है तो पांदे थले हस्दे हस्दे खलोते हैं पर की होया उस लैर दा इल्टीमेटली क्योंके ओ जुड़ गे बंदे दे नाड़ के राम सिंग नो बाद दे विच गुरू भी बना चैनलर इंडिया ने डिया इंडिया ने कीता है एक गल्फ जाधति कैसे राम सिंग जदो उन्हों अनों अंग्रेशा ने जलावतन करके रंगूर पर रिदता बर्मा उन्हां ने कहा जी बाबा जी तह चडड़ दी इकरा जने जद रूस पंजाबे आवेगा बाबा राम सि तो बंदे दे नाड़ मैं समय दें कि जदों कोई और एह हकुमता कर दियाने कि एक परसंदे नाड़ जोड़ दें पर नाड़ आने उसाड़े खालसाई गगंदे रोशन सितारे ने उनने अपनी ठाँ बढ़ा ले है उनने कौन उनना दी ठाँ ले सकते बादल के जहां दूजे ना लिख दें ना लिखन की फरक पेंदें पर जड़ी गल होन वाली है उनना दा मैसेज तो खालसतान दी नाड़ कीता है उननों पॉजिटिव स्पिरिट चे लेना समझना के भी यसी तो आड़ी हैं कर लानों कटे हैं पर उनना वसी ठीक परस्पेक्टिव देविच तांके कोई घलत मैसेज ना जाए लेंड़ दा यतन कीता है यह ड़ूट सामेते लिने एक शोटा है ब्रेक वे